Hello friend, welcome to Mantra. आज हम आपको बता रहे हैं यूपीटीईटी में online form किस प्रकार भरते हैं। क्लोज, यदि आपके बहुत सारे टैब हो गए हैं, स्क्रीन छोटी, तो इसको आप क्लोज भी कर सकते हैं, या हम यहाँ पहले टैब पे जाएंगे। यहाँ पर थर्ड नंबर पे आपको मिलता है तकनीकी ऑपरेशनल दिशा निर्देश। यहाँ पर हम राइट क्लिक करेंगे, ओपन न्यू टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए ये नया टैब आपके सामने ओपन हो गया। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको टेक्निकल इंफॉर्मेशन आपको मिलती है, क्या-क्या तकनीकी जानकारी आपको होना चाहिए फॉर्म भरते समय। ये सारी यहाँ पर इन सूचनाएं सारी दी गई हैं, इनको आप बहुत ही बारीकी से पढ़ें जिससे कि आप फॉर्म भरते समय कोई गलती ना कर सकें। online form को चार पार्टों में डिवाइड किया गया है, स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप थ्री और स्टेप फोर। इन सबको आप बहुत ही बारीक से पढ़ें और आपको क्या-क्या करना चाहिए इसके बारे में सारे दिशा निर्देश यहाँ पर आपको दिए गए हैं, इनको आपको फॉलो करना है। इसका आप प्रिंट लेकर अपने पास रखें और पहले इसको पढ़ लें, या अपने सिस्टम में सेव करके भी आप इसको पढ़ा जा सकता है। इसको पढ़ करके ही आप फॉर्म भरने के लिए जाएं। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दी गई है कि क्या-क्या आपके सामने होना चाहिए, जिसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि जो आप स्टिल पिक्चर यूज़ करेंगे उसका साइज 20 के बी से ऊपर नहीं होना चाहिए और वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस पे लोगों को तकनीकी जानकारी होना अति आवश्यक है। और थर्ड नंबर पे आपको होता है आवेदन फीस। आवेदन फीस जमा करने के कई सारे इसमें तरीके दिए गए हैं। आप चाहे ऑनलाइन भी जमा कर सकते हैं या स्टेट बैंक के किसी भी शाखा से आप ई चालान के माध्यम से भी इसका शुल्क भुगतान कर सकते हैं। आवेदन शुल्क जमा करने के लिए अगले दिन आप बैंक में जाएंगे, जहां पर आप अपने इसके लिए ट्रांजैक्शन आईडी यूज़ करके, और ये जो आपका बैंक पैसा जमा करने के बाद जब आप स्टेट बैंक में ई चालान के थ्रू जमा करते हैं तो अगले दिन आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। ये आज जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है, इसको यूज़ करके आप अपने registration को कंप्लीट कर सकते हैं। हम यहाँ पर इस टैब पे फिर से चलते हैं। अगला सामान्य दिशा निर्देश, राइट क्लिक न्यू टैब, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये पीडीएफ है। सामान्य दिशा निर्देश भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। बहुत सारे दिशा निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं जिनको आपको बड़ी ही बारीक तरीके से इसको पढ़ना चाहिए कि क्या-क्या और किस संबंध में क्या-क्या चीज़ हैं और किस तरीके से इसमें आप सम्मिलित हो सकते हैं और क्या-क्या चीज़ आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आवेदन पत्र, पत्र प्रस्तुत करने के माध्यम क्या-क्या हैं, इसमें तीन माध्यम दिए गए हैं, का, खा और गा। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करते समय नवीनतम फोटोग्राफ और हस्ताक्षर, हस्ताक्षर भी आपके चाहिए, और स्कैन इमेज अपलोड करने के लिए स्कैन इमेज होनी चाहिए आपके पास। हस्ताक्षर अलग होने चाहिए और फोटोग्राफ अलग होने चाहिए। इसमें क्या-क्या पात्रता है यहाँ पर आपको दिया गया है सामान्य दिशा निर्देश में, क्या-क्या आपके पास होना चाहिए, क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए जिसमें आप इस फॉर्म, इस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। सामान्य दिशा निर्देश में यहाँ पर दो चीज़ें हैं, देखिए, एक तो ये है कक्षा एक से कक्षा पाँच तक जो आवेदक पात्र हैं एग्ज़ाम में सम्मिलित होने के लिए, उसके लिए क्या-क्या योग्यता है वो आपको यहाँ पर दी गई है। ये सारी जानकारी आप इससे पढ़ करके ही इसमें सम्मिलित हों। और क्लास सिक्स से लेकर कक्षा आठ तक में क्या-क्या योग्यता हो वाले आवेदक इसमें शामिल हो सकते हैं, उनके लिए यहाँ पर योग्यता दी गई है, इसको भी आप पढ़ करके ही इसमें सम्मिलित हों। यदि उसमें योग्य हैं तभी आप। संरचना किस प्रकार से पेपर होते हैं, चार विकल्प वाले बहुविकल्पी तरीके से इसके सारे प्रश्न होते हैं। प्रथम प्रश्न पत्र, द्वितीय प्रश्न पत्र, दो प्रश्न पत्र होते हैं। एक प्राथमिक स्तर का प्रश्न पत्र होता है और एक उच्च प्राथमिक स्तर यानी सिक्स टू एट के लिए होता है। यहाँ पर प्राथमिक स्तर में एक से पाँच के लिए क्या-क्या विषय वस्तु है और उसमें कितने संख्या, क्वेश्चनों की संख्या क्या है और उसमें अंक कितने हैं, ये सारी डिटेल यहाँ पर आपको मिलती है। इसको आप देख करके ही अपनी तैयारी करें। और क्लास सिक्स से क्लास एट तक के लिए क्या-क्या विषय वस्तु है, कितना टाइम आपको मिलता है और उसमें कितने प्रश्न होते हैं और कितने अंक होते हैं, ये सारी जानकारी यहाँ पर आपको दी गई है। इसको आप पढ़ करके अपनी तैयारी करें। और यहाँ पर नौ नंबर पर आपको दिया गया है कितने परसेंट आप प्राप्त करेंगे अंक, ये तब आप पास हो पाएंगे। यूपीटीईटी में सिक्सटी परसेंट नंबर होना अति आवश्यक है, तभी आप पास हो पाएंगे। एक से इसका पूर्णांक एक सौ पचास है, इसलिए नब्बे अंक वाले ही छात्र पास होते हैं, उसके बाद वाले अंक वाले छात्र पास नहीं होते हैं। इसके अतिरिक्त यदि आप अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, अन्य पिछड़ा वर्ग में सम्मिलित हैं तो पचपन प्रतिशत अंक वाले यानी बयासी अंक वाले भी इसमें पास होते हैं। ये सारी जानकारी आप ले करके ही आप इस एग्ज़ाम में अपने आप को प्रस्तुत करें। ऑनलाइन फ़ीस जमा करने हेतु निर्देश, राइट क्लिक, इसका पेज भी अलग यहाँ ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सारी प्रोसेस दी गई है किस प्रकार से आप इसमें अपनी फीस दे सकते हैं। विभाग की वेबसाइट में भुगतान के लिंक पर क्लिक करें। आज यहाँ प्रोसेस दिया गया है। ये सारी स्टडीज़ करने के बाद ही आप ऑनलाइन या ई चालान के द्वारा अपने फीस को जमा करा सकते हैं। मैं अब यहाँ पर मेन टैब पे जाते हैं, मेन पेज पे। यहाँ पर आप स्टेप वन में सारे दिशा निर्देश मिलते हैं और स्टेप टू में आपको सारे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं।
You are watching Mantra Tutorials. For wedding video editing, subscribe our YouTube channel for new updates. Thank you for watching.